कि यहां पर आज हम सभी देखने वाले हैं एमजी की हेक्टर को शार्प प्रो वेरियंट है यह जिसमें की आप सभी लोगों को मतलब तगड़े तगड़े पीचर्स मिल जाते हैं एडएस थ्री सिक्स्टी डिगरी कैमरा यह सब तो छोटे मुटी फीचर्स हो गए गाड़ी की बात करें तो अठ्छा सो पैंती से आप सभी को चोड़ाई मिल जाती है और वहीं लंबाई की बात करें तो 469 मिल देख सकते हो तो बात करते हैं पहले फ् मिल जाती है यहां पर लोग कोघ से के पूर्बा यहां पर Crec लंबी तो काफी ज्यादा ही है और यहां टाइर साइज की बात करें तो टायर आप सभी लोग काफी बड़े-बड़े मिल जाते हैं और इसमें लिखा वाँ कि यह यहां 215 पचपन आर अठरा इंची के टायर मिल जाते हैं काफी चौड़े काफी बड़े से चारो साइड आप सभी लोग को डिस्क ब्रेक मिलने वाल है और इधर से आप सभी लोग इंटीरियर देख लिए और बात करते हैं इधर से ताओ देख सकते हो गाड़ी गंदी पर और फिर पीछे से बात करते हैं तो देख सकते हो गाड़ी पीछे से कुछ ऐसी दिखती है जिसमें यहां पर आप सुभी लोग को हेक्टर प्लस की बैजिंग मिल जाती है इस पूरा इलेक्टर को सेक्वेंशियल इंडिकेटर मिल जाएगा यहां पर आप सब लोग मिल जाता है नीचे के साइड में सैलेंसर यह सब डिफ्यूजर वागेरा नहीं है सैलेंसर आपको नीचे में मिलता है इधर स्केट प्लेट वागेरा और बूट आप सब लोग को सब्सक्रान यहां से दिखा देता हूँ तो आपसु लोग को अधो को गाम do प्ली से सिगमें में पहला कि आपको ऐसा सफारी में ने मिलता नहीं अहल्ively चाहि़ां इसको कंपेर करते हैं étad यहां पे 70 लेटर शुरम त्हसे 350' गाड़ा हम से खोलते हैं और पहले मिल जाता है यह में पैस्ट कर कर सकते हैं यहां है लोHo यहां पर कुछ भी नहीं मिलता है इसको कोई बहुत से लोग ट्विटर समझ लेते हैं यह है ट्विटर इंफिनिटी के इसमें आप सोगों को चार्ष पीकर और दो का सेट अप मिलता है चावी आप सोगों कुछ ऐसी सी मिल जाती है चावी पर पुरानी वाली जैसी चावी है अब आजाते हैं एंटैियर में और फिर बात करते हैं तो भाई इंटैрь में आ चूप है और देख سकता है जयादी है बढ़ी संदो फाहर आझा पनी होताे है वाल नुक्साण होती और तो लाइट थोड़ी कम आती है गाड़ी में बट स्टील मैं आप सभी लोको दिखा देता हूं ऐसा कुछ स्टेरिंग विल जाता है काफी लाइट स्टेरिंग विल है मतलब और इसमें सबसे एक मेन फीचर मिल जाता है जो मतलब अब मिलने लगा है एड़ेस के कारण कि आप स्ट देखा हूं तो इधर से आप सभी लोग देख सकते हूं ओ आर्विम के कंट्रोल लेफ्ट राइट आप सब लोग यहां से सेलेक्ट कर सकते हो ओ और फोल्ड करना हो यह भी कर सकते हो आप सभी लोग टेंपरे यह एक अपना क्रूस वगिरा का यह सब फीचर वगिरा मिल जा इन्फोटेन्मेंट सिस्टम भाई साफ 14 इंची का इतना तो ज्वाई एक्सवी 7 डालो का भी मतलब इतना नहीं आता है बट इसका 14 इंची का यह तच्स्क्रीन है पूरा का पूरा मतलब देखने से आप सब लोगो लगी रहा होगा भाई कैडी मतलब अलगी चीज है तो और आपना यूज कर सकते हो इधर से देख सकते हैं यहां से देख सकते हैं यहां से सब कुछ अपना देख लो अब यह बुरा मेन्यू है जियो सावन वगेरा चलाओ आपको जो भी मना है इस गाड़ी का काफी ज्यादा तकड़ है एस इवेंट देख सकते हो डैश बोड फेस या कुछ ऐसा सा मिल जाता है आप सब लोगो और इस गाड़ी में मुझे वीडियो बनना में सबसे ज्यादा फाइदा है कि जैड ब्लैक है यतना भीर है तो लोग ज्यादा देख नही को भिताके जादा फ्यादाव जि में सब्सक्राइए और देख सकते हैं यहां पे ट्रेक्शन कर्ण्ट्रोल का बटन मिल जाता है जैसे इसको प्रेस कर तोट्र एक्ट्रोनिक एक अीडिक को फ्रेक्शन कंट्रल आफ उफ इसको प्रेस कर दिया तो ओन हो जाएगा वापस से और वही देख सकते हूं इतर फाइव वोल्ट का चारजर है इदर वाइडलेस चारजिंग भी मिल जाता है आप सभी लोग को यूएसबी पोर्ट और म्यूजिक के लिए यह पोर्ट मिल जाता है इधर साइड में आप सभी को देख सकते हूं इतना सा हो रख है ना क्या ही कह सकते हैं खेर अब बात करते हैं यहां पर आप रियर के फैन को ओन कर सकते हो आफ कर सकते हो यह आप सभी लोग अपना फ्रेंट पार्किंग सेंसर को ओन आफ कर सकते हो इधर आप सभी लोग को मैन्वल हैंड ब्रेक मिल जा तो यार और यह आप से भी लोगों देख सकते हो नॉर्मल सही मिलता है मतलब नीचे में उसका इंडी सा भी नहीं मिल लखा है वी उपर के साइड में आप से लोगों बड़ा सा पैंवरेमिक सन्रूफ मिल जाते है यहां से सन्रूफ के कंट्रोल से अधर से आप से लोगों ला मिल जाता है विध लाइट यहांपर आप सभी लोग को सँंग्लास होल्डर मिल आ है उपर की सेदमें ये दो मायक मिल जाती है आप सभी लोग को देख सकते तो काफी तगड़ा है इन्ति इंटीर मतलब तो अब चलते हैं पीछे और अब देखते हैं कि कितनी सब्सक्राइब पीछे के साइड में आ चुके और देख सकते हैं पीछे के डॉर पे भी आप सोफ तच वगेरा फुल मिल जाता है यहां पे पावर विंडो के कंट्रोल इस पीकर सिस्टम है इधर इंफिनिटी के ट्विटर मिल जाता है आप सोफ दो काफी तकड़ा मिल जाता है तो पाँच फुट दस इंच मेरी नहीं पांच फुट दस से पीछे के साथ में दो आप सोफ देखने से पता लग रहा है ठीक ठाक मिल जाता है आप सब्सक्राइब अधर से ओन उफ कर सकते हो और फैन स्पीड बढ़ा सकते हो इधर डिजिटल वह बना वहाई जैसे ही आप करते हो फैन का स्पीड बढ़ाना है घटाना है जो भी करना बढ़ यहां पर आप सब्सक्राइब लोग को रीडिंग लेंप भी मिल जाता है यहां पर कितिनी बड़ी मतलब संरूफ है कि पुड़ा पीछे तक आता है हाला कि यह पूर्शन नहीं और यह पूर्शन खुलता नहीं है यह देख सकते हो आप से लोग को टैन कलर का इंटी जो की काफी सही लगता इस गाड़ी पर और आगे भगवान जी है जिनका आश्रवाद सब पर बना रहना चाहिए और देख सकतो काफी तगड़ी गाड़ी है यह एर बैग आप सब लोगो छे मिल जाते हैं ESP ESC यह सब तो इसके लिए छोटी बात होगे यह चे एर बैग मिल जाते हैं सीट में भी आगे भी साइड के लिए ढाड़ी मिल जाते हैं काफी तगड़ी गाड़ी है मतलब कह सकतो ना पेस्ट इंदा सेगमेंट कार है यह गाड़ी मतलब यह गाड़ी जो भी फीचरस आप स चलिए अब मैं आप सब लोग को इसके इंजन स्पेसिफिकेशन के बारे में आगे बैठी बतातूं बहार निकल के नहीं बता सकते तो देखो भाई यह है डीजल वेरिंट तो इस कारण से इसमें आप सब लोग को मिलता है टू लिटर वाला इंजन टू लिटर का डीजल इंजन मिलता है जो की 165 ब्हप के पावर निकालता है और साड़े 300 न्यूटन मिटर का टॉर्क निकालता है जो की काफी सही है इस गाड़ी के हिसाब से मतलब आप लोग समझी सकते हो कि यह एक मतलब मतलब मजा आजा चलाने में फुल टू फैमली कार है इसमें आपको एक बढ़िया सा डिजाइन मिल जाता है और मस्ट मस्ट फीचर्स मिल जाते है स्टेरिंग वील एकदम लाइट सा मिल जाता है तो मस्ट आप लोग चला हो एक उंगली सह से करके गुमाओ इंडिकेटर सब खुदी जल जाएगा जैसे बहुत से लोगों को यह प्रॉब्लम होदा था कि इंडिकेटर देना भूल गया यह हो गया वह हो गया तो इधर हाथ ले जाने की कोई जरूरत ही नहीं है ऐसे बढ़िया सिस्टम कर लो अपना और सीधे बंध हो जाएगा आप इंडिकेटर दे जाते हैं और इसके सेटिंग्स में जाके स्टैस्टिक्स डाइनेमिक्स यह सब चेंज कर सकते हो आप इसको और बोथ पर कर देते हैं तो देख लो जैसे जैसे स्टेरिंग करेंगे वैसे वैसे इसका तब कुछ दिखाता है सिस्टम बढ़िया गाड़ी है मतलब आप सभी क्या सकते हैं पैसा वसूल चीज जो होती है और यहां अब देख सकते हो आप से इसका इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मतलब जिस बंदे को कुछ पता वता ना हो उसके लिए गलत ही चीज है क्योंकि इसमें बहुत से आप सभी लोग को फीचर्स वगेरा मिल जाते हैं देख सक कर सकते हो ऐसे ऐसे आप डाउन ड्राइविंग टाइम इंस्टेंट ए रेंज कितना बाकी है इंस्टेंट फ्यूल एकनॉमी करेंट स्पीड रिप बी रिपे यही सब और इधर से आप सभी लोग देख सकते हो फ्रेंट में क्या ही सिस्टम वएरा चल लाए इस गाड़ी मे देख सकते हो भाई इंटीडियर बहुत सही है गाड़ी का और बढ़िया विजिबिल्टी भी आप सभी लोगों मिल जाती है हाला कि इसका फ्रेंट सीशा हमने ब्लैक नहीं कर वाला खाई चले बाहर से लोग देख रहे हैं और बूनट वीव आप सभी लोगों काफी सही मि लिए धन्यवाद और वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर दिया में अगले वीडियो में थैंक्यू